हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आइए आज हम लोग अपने SSC exam के पॉइंट ऑफ व्यू से ग्रामर का एक नया टॉपिक शुरू करते हैं, वॉइस। वॉइस न केवल आपके सीजीएल टीयर 1 के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, बल्कि CHSL टीयर 1 के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोनों के टीयर 1 में ये समान रूप से क्वेश्चन पूछा जाता है। बात समझ में आ रही है। इसके साथ साथ आपको इसको पढ़ने के लिए किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको पहले से इसको सीखने के लिए आनी चाहिए, और इनमें कहाँ-कहाँ पर क्या-क्या कन्फ्यूजन होता है, हर एक बात पे हम लोग डिटेल से चर्चा करेंगे। वॉइस को हम लोग बिल्कुल basic level से, बिल्कुल बॉटम लेवल से, फाउंडेशन लेवल से, जीरो लेवल से समझना शुरू करेंगे और यहाँ से एडवांस लेवल तक हम लोग चलेंगे। ठीक है, ये CHSL के टीयर 2 में नहीं आता, क्योंकि CHSL का जो टीयर 2 होता है वो डिस्क्रिप्टिव होता है, जिसमें ऐसे लेटर आपको लिखने के लिए पूछा जाता है। लेकिन यदि सीजीएल की हम बात करें तो सीजीएल के टीयर 2 में, अर्थात सीजीएल के मेंस में वॉइस से कम से कम 20 नंबर के क्वेश्चन हर बार देखने को मिलते हैं। तो ये न केवल आपके SSC में देखने को मिलता है, ये बल्कि ये आपके बैंक में भी पूछा जाता है, एनडीए हो, CDS हो या और भी कोई एग्जाम हो, सभी जगहों पर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से ही आपको देखने को मिलता है। टेंस में आपको जो कंफ्यूजन होता है, टेंस में जो गिवन सेंटेंस होता है उसका टेंस समझने में आपको जो परेशानी होती है, उसको भी ठीक करने के लिए, उस परेशानी से भी बचने के लिए, उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए भी आपको वॉइस पढ़ने की ज़रूरत होती है। जैसा कि हमने आपको टेंस पार्ट 1 में बताया था, टेंस पार्ट 1 में हमने आपको टेंस और वॉइस को पहचानना सिखाया था। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो उन सभी तथ्यों पे हम लोग चर्चा करेंगे जिसकी ज़रूरत हम सबों को होती है। ठीक है, और हर एक स्टेप को, हर एक रूल एंड कॉन्सेप्ट को डिटेल में आराम से स्टेप वाइज स्टेप सीखेंगे और उन सभी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके SSC प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन को हम लोग साथ ही साथ ही साथ लगाते चलेंगे। ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि हम में से कई बच्चों के साथ एक कॉमन समस्या देखने को मिलती है। क्या होती है कॉमन समस्या भाई? कॉमन समस्या ये होती है कि जब भी कभी आप किसी भी ग्रामर के टॉपिक को पढ़ रहे होते हैं तो उसके रूल्स एंड कॉन्सेप्ट आपको समझ में आते हैं, एग्जाम्पल आपको समझ में आते हैं, बट जब आप कभी कहीं भी प्रैक्टिस करने जाते हैं, कहीं प्रीवियस ईयर पेपर उठाते हैं, कहीं भी आप उस तरीके के या उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करना जब शुरू करते हैं, वहाँ पे आपका दिमाग काम नहीं करता, वहाँ पे कई बच्चे कंफ्यूज होते हुए नजर आते हैं। ठीक है, तो इस कारण से हम लोग साथ साथ यहाँ पे क्वेश्चन को लगाते चलते हैं। दोस्तों, हम आपको बताते चले कि ये जो हमारा बैच है ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज इंक्लूड नहीं है।
और एक मार्च से अब तक हमारा जो इंग्लिश का लेक्चर वीक में दो दिन जाता था, ठीक है, वीक में दो दिन आपको मिलता था। एक मार्च से अब ये वीक में पाँच दिन आपको मिलेगा, from Monday to Friday, from Monday to Friday everyday मिलेगा शाम में पाँच बजे। तो आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Competition Community यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को यदि अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। हम आपको बताते चलें कि ये जो हमारा बैच है, ये जो हम लोग निःशुल्क बैच चला रहे हैं, जिसमें एसएससी के चारों सब्जेक्ट इंक्लूड हैं, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और GK GS including current affairs. ये सभी के सभी लेक्चर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। कहाँ पे? हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे चले जाएं, वहाँ पे प्लेलिस्ट में जाके आप एसएससी वाले विंग में चले जाइए, वहाँ पे आपको ये सारे लेक्चर्स एक साथ देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, हम इसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराते हैं और हम लोग मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी आपको पढ़ाते हैं इसका आपको प्रैक्टिस शीट भी अवेलेबल करवाते हैं। प्रत्येक सब्जेक्ट से 25-25 क्वेश्चन का आपको एक प्रैक्टिस शीट हम लोग अवेलेबल करवाते हैं। ये पीडीएफ और ये प्रैक्टिस शीट दोनों ही चीज़ें अवेलेबल होती है कहाँ पे? तो हमारे वेबसाइट पे और हमारे ऐप पे। तो हमारे वेबसाइट या ऐप पे जाके आप निःशुल्क खुद को रजिस्टर कर सकते हैं। मोबाइल नंबर वेरीफाई करवा के, मोबाइल नंबर वेरीफाई करवा के आप खुद को वहाँ पे रजिस्टर कर लीजिए, फिर वहाँ से आप हमारे सारे पीडीएफ को रिसीव कर सकते हैं। ठीक है, आप अपने डाउट को हमारे डाउट कम्युनिटी में पूछ सकते हैं वेबसाइट से, या आप टेलीग्राम चैनल में भी पूछ सकते हैं। ठीक है, चलते हैं अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और फटाफट हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं वॉइस। तो दोस्तों, हम सबसे पहले आपको बताते चले कि हम में से ज़्यादातर लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि वॉइस क्या होता है। भाई, वॉइस इंग्लिश, इंग्लिश ग्रामर के किसी पार्ट्स ऑफ स्पीच में तो नहीं है। ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच में हम लोगों को पढ़ना होता है वर्ब। और आप याद कीजिए, हम जब आपको टेंस पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको बताया था सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट जब हम आपको पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको बताया था इंग्लिश ग्रामर में सबसे बड़ा रोल प्ले करता है वर्ब। ठीक है, वर्ब के सेक्शन में ही आपको टेंस पढ़ना होता है, आपको वॉइस पढ़ना होता है, आपको नरेशन पढ़ना होता है, आपको क्वेश्चन टैग पढ़ना होता है। बात समझ में आ रही है। और एडजेक्टिव का जो सेक्शन है, एडजेक्टिव के सेक्शन में आपका क्या क्या कवर होता है, तो डिटर्मिनर्स, मॉडिफायर, आर्टिकल, वो सारे उसी के सेक्शन है। ठीक है, तो आर्टिकल से रिलेटेड, रिलेटेड बड़े आसान से क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो आर्टिकल का जो नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट आप बचपन से जानते हैं कि एक का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग ए एन का यूज़ करते हैं, किसी की क्वालिटी को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, केवल इतना भी आप जानते हैं। या वॉवेल साउंड से यदि कोई लेटर स्टार्ट होता है तो उसके पहले आर्टिकल एन का यूज़ करते हैं, कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होता है तो उसके पहले हम लोग आर्टिकल ए का यूज़ करते हैं। ये सारी बातें आप अगर जानते हैं तो एसएससी में आर्टिकल से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप उन सबको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं वॉइस की तरफ। देखिए वॉइस को पढ़ने के लिए क्या-क्या आना चाहिए। सबसे पहले वॉइस हम लोग पढ़ते कहाँ हैं, तो वर्ब के सेक्शन में पढ़ते हैं। अब वॉइस में हमारा आपका जो कन्फ्यूजन है वो क्या है, तो हम लोगों ने जिस तरीके से बचपन से पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग हम में से ज़्यादातर लोगों को लगता है कि जो गिवन सेंटेंस होता है वो सेंटेंस एक्टिव में या पैसिव में होता है। तो सबसे पहले हम आपके इस कन्फ्यूजन को दूर करते चलें। ठीक है, ये जो वॉइस होता है वॉइस में आप क्या करते हैं, तो एक्टिव और पैसिव पढ़ते हैं, सेंटेंस का नहीं, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ वर्ब का। किसका? सिर्फ और सिर्फ वर्ब का। यानी किसी भी गिवन सेंटेंस में एक्टिव या पैसिव जो चेंज करते हैं हम लोग, ये किसका करते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ वर्ब का करते हैं। दोस्तों आप जरा ध्यान दीजिए, हम जब आपको टेंस पढ़ा रहे थे तब हमने आपको बताया था कि टेंस में हम लोग पढ़ते क्या हैं। तो टेंस में हम लोग पढ़ते हैं फॉर्म्स ऑफ वर्ब। क्या पढ़ते हैं? फॉर्म्स ऑफ वर्ब, अर्थात क्रिया के रूप को हम लोग पढ़ते हैं। क्रिया का जो रूप है, वर्ब का first form, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म, ये जो पांच फॉर्म होते हैं इन्हीं के बारे में हम लोग टेंस में पढ़ते हैं। ठीक है, और इन्हीं का फॉर्म चेंज करता है तो ये बदल जाते हैं एक्टिव से पैसिव में। तो सबसे पहले कि ये एक्टिव में होते हैं, जिसके बारे में हमने आपको टेंस पार्ट वन में बताया था, जहाँ पे हम आपको वॉइस को पहचानना सिखा रहे थे। ठीक है, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप उस वीडियो में भी जाके हमारे, अ, इस जानकारी को डिटेल में आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं। ठीक है, आइए हम सबसे पहले यहाँ पे आपको समझाना शुरू करें कि देखिए हम लोगों का कन्फ्यूजन कहाँ से होता है, क्या-क्या होता है। सबसे पहले हम सब लोग बचपन से जानते हैं कि सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो होता है subject plus verb plus object. और ऐसा स्ट्रक्चर हम लोगों ने पढ़ा है कि ऐसा स्ट्रक्चर कहाँ देखने को मिलता है, तो ये देखने को मिलता है हम लोगों को एक्टिव में, यही हम लोग पढ़े हैं। अब होता क्या है एक्टिव से पैसिव में, इसको समझते चलिए क्या क्या होता है भाई। तो सबसे पहले हम लोग समझें कि इसका फॉर्म कहाँ कहाँ चेंज करता है। एक्टिव से पैसिव जो हम लोग पढ़ते हैं वो किसका पढ़ते हैं, सिर्फ और सिर्फ वर्ब का पढ़ते हैं। ठीक है, किसका पढ़ते हैं, सिर्फ और सिर्फ वर्ब का पढ़ते हैं। ठीक है, अब इसके अलावा एक्टिव पैसिव में हम लोगों को क्या-क्या देखने को मिलता है, तो हम लोग जो बचपन से जानते हैं उसके अकॉर्डिंग ये सब्जेक्ट और ये ऑब्जेक्ट इनका पोजीशन चेंज करता है। ये एक्टिव में यदि है तो पैसिव की यदि हम लोग बात करें तो पैसिव में आप देखिएगा कि ये जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे आ जाता है, ये जो सब्जेक्ट है यहाँ पे चला आता है, और बीच में इनका जो एक्टिव और पैसिव का फॉर्मेट है वो चेंज करता है। वर्ब यहाँ भी रहता है बट ये एक्टिव में होता है, ये कहाँ होता है, ये एक्टिव में होता है, और ये कहाँ चला जाता है, ये पैसिव में चला जाता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब इसके बारे में देखिए हम लोग थोड़ा सा और सीखते चले। तो सबसे पहले कि ये हम लोगों का जो बेसिक जानकारी है जो हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों एक दूसरे से इंटरचेंज करते हैं। अब जब ये आपस में इंटरचेंज करते हैं तो इनका केस भी तो चेंज करेगा।
केस कैसे? जैसे मान लीजिए यहाँ पे ही लिखा हुआ हो और यहाँ पे लिखा हुआ हो देम लिखा हुआ हो, ठीक है, तो देम का यहाँ आएगा तो बन जाता है दे, ये हो गया सब्जेक्टिव केस में, और ही इधर जाता है तो ही का बन जाता है हिम, तो ही था वहाँ पे सब्जेक्टिव केस में और यहाँ बन गया ऑब्जेक्टिव केस में, ठीक है। तो इसके लिए आपको प्रोनाउन का टेबल भी याद होना चाहिए। एक्टिव पैसिव को सीखने के लिए दो बेसिक चीज़ें हैं जो हम सबों को पहले से आना चाहिए, हम सबों का पहले से ठीक होना चाहिए। क्या क्या है भाई? तो पहला प्रोनाउन का टेबल, प्रोनाउन के टेबल में पूरा प्रोनाउन का टेबल यदि आपको याद नहीं हो तो कम से कम सब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव केस, ये दो चीज़ें हम लोगों की अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। अब इनके अलावा और क्या-क्या होना चाहिए? इनके अलावा हम लोगों का टेंस का स्ट्रक्चर ठीक होना चाहिए, अर्थात टेंस हम लोगों का अच्छा होना चाहिए। गिवन किसी भी सेंटेंस का कोई भी सेंटेंस आपको दिया जाए उस सेंटेंस का आप टेंस आसानी से देख के पहचान लें, ये हम लोगों को पता होना चाहिए। यदि ये दो चीज़ें हम लोगों की ठीक है, दो चीज़ें हम लोगों को अच्छी तरीके से याद हो, इनमें हमें कोई दिक्कत नहीं हो, इनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, तो हम लोगों के लिए वॉइस को या वॉइस के पूछे जाने वाले क्वेश्चन को एक्टिव हो या पैसिव हो उसको चेंज करने में थोड़ी सी भी दिक्कत नहीं जाने वाली है, ठीक है। तो आइए हम इसको भी आपको साथ साथ रिवाइज करवाते चलेंगे। जैसे प्रेजेंट इंडिफिनिट पढ़ेंगे तो उसके स्ट्रक्चर को भी हम लोग रीड करेंगे, पास्ट इंडिफिनिट पढ़ेंगे उसके स्ट्रक्चर को भी, प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे उसके स्ट्रक्चर को भी, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे, सॉरी फ्यूचर परफेक्ट पढ़ेंगे उसके स्ट्रक्चर को भी। तो स्ट्रक्चर के साथ आपको सीखना ही पड़ता है, ठीक है, क्योंकि इसमें हम लोग यही सारी चीज़ें पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये दोनों बेसिक कंडीशंस हैं। अब इनके अलावा और क्या-क्या हम लोगों को पता होना चाहिए, तो हम लोगों को पता होना चाहिए कि ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव क्या होता है, ट्रांजिटिव क्या होता है, इंट्रांजिटिव क्या होता है, ये भी हम लोगों को पता होना चाहिए। हेल्पिंग वर्ब क्या है, मेन वर्ब क्या है, ये भी हम लोगों को पता होना चाहिए। तो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब ये तो आप बचपन से जानते हैं, ठीक है। ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव क्या होता है इसके बारे में भी चर्चा हमने आपके साथ की थी। कहाँ पे? तो इसके बारे में हमने आपके साथ चर्चा करी थी दो जगहों पे। सबसे पहले टेंस में, कहाँ पे? टेंस में हमने इसकी चर्चा आपके साथ दो बार करी थी। एक जब हम लोग उसको पढ़ना शुरू किए थे, दूसरा जब हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट सॉरी जब हम लोग प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ रहे थे, जहाँ पे हम लोगों ने वर्ब ऑफ परसेप्शन को पढ़ा था, ठीक है। तो इन दो जगहों पे हम लोगों ने उसको सीखा था। अब आइए उसके अलावा यहाँ पे किस तरीके से इनका यूज होता है ये भी हम लोग सीखते चले, ठीक है। देखिए एक्टिव पैसिव में सबसे पहले क्या क्या होता है, जैसे हम एक छोटा सा सेंटेंस लेते हैं, छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, एकदम छोटा सा एग्जाम्पल, जैसे she she helped She helped them. ठीक है, अब इस सेंटेंस में देखिए ये क्या है, ये हमारा सब्जेक्ट है, ये क्या है, तो ये है हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, मेन वर्ब। और दोस्तों हम आपको बताते चले ये क्या है हमारा, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट। दोस्तों हम आपको यहाँ पे बताते चले कि किसी भी सेंटेंस में यदि वो एक्टिव में है या पैसिव में है, ये आपको पहचानना है तो सबसे पहले आप उसका मेन वर्ब पकड़ लीजिए। क्या पकड़ लीजिए, मेन वर्ब पकड़ लीजिए। और किसी भी सेंटेंस को आपको एक्टिव से पैसिव में चेंज करना हो या पैसिव से एक्टिव में चेंज करना हो, सभी हालत में, सभी कंडीशंस में, सभी परिस्थितियों में आप सबसे पहले उसका मेन वर्ब पकड़ लीजिए। और मेन वर्ब को चेंज ही किया जाता है, किसी और को हम लोग चेंज नहीं करते हैं। सिर्फ और सिर्फ मेन वर्ब को चेंज करके ही गिवन सेंटेंस को हम लोग एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव में चेंज करते हैं। आपके एग्जाम में जब क्वेश्चन दिया गया होता है, चाहे वो आपका टीयर वन का एग्जाम हो या टीयर टू का, सीजीएल की बात कर रहे हैं, सीजीएल टीयर वन हो या टीयर टू हो, CHSL के केवल टीयर वन में ये पूछा जाता है। ठीक है, तो किसी भी एग्जाम में ये पूछा जाए एसएससी के, वहाँ पे क्वेश्चन का जो इंस्ट्रक्शन गिवन होता है वहाँ पे ये लिखा हुआ नहीं होता कि ये सेंटेंस एक्टिव में है या पैसिव में, या इसको किस में चेंज करना है, एक्टिव में या पैसिव में। सिंपल सा एक इंफॉर्मेशन आपको गिवन होता है, change active oblique passive into passive oblique active, या change the voice of following questions. मतलब नीचे जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनका वॉइस आप चेंज कर दीजिए, यदि वो एक्टिव में है तो पैसिव में ले जाइए, पैसिव में है तो एक्टिव में ले जाइए। ठीक है, तो यहाँ पे कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम लोगों को समझना जरूरी है। कैसे समझना जरूरी है, एक और बात देखिए, हम लोग आमतौर पे क्या जानते हैं पैसिव के बारे में, तो पैसिव के बारे में हम लोग आमतौर पे बचपन से जो जानते हैं वो ये जानते हैं कि पैसिव में बाय प्रेपोजिशन का यूज होता है। कौन से प्रेपोजिशन का? प्रीपोजिशन बाय का यूज करते हैं। तो बाय का मतलब प्रेप, सॉरी, बाय का मतलब पैसिव, पैसिव का मतलब बाय, बाय। इस तरीके से हम लोग बचपन से एक माइंडसेट हम लोगों ने अपने अपने अंदर बना लिया है। ठीक है, तो आप इन सारे कंफ्यूजन से बाहर निकल जाइए। क्यों? क्योंकि वॉइस में कई ऐसे वर्ब होते हैं जिनमें पैसिव में या जिनके पैसिव फॉर्म में प्रीपोजिशन बाय का यूज नहीं होता है, बल्कि अलग-अलग प्रीपोजिशन का यूज होता है। ठीक है, फिर से हम आपको रिपीट करते चले, ऐसे कई वर्ब्स होते हैं जिनके पैसिव फॉर्म में प्रीपोजिशन बाय का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि उनके साथ अलग-अलग प्रीपोजिशन का यूज हम लोग करते हैं। बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से आपको रट्टा मार के नहीं चलना है। हाँ, एक कॉमन सा कॉन्सेप्ट है कि हम लोग passive voice में प्रीपोजिशन बाय का यूज करते हैं। ठीक है, अब देखिए हम यहाँ से आपको समझाते चलें तो यहाँ पे ये क्या है, मेन वर्ब है। ये कहाँ पे है, एक्टिव में है। ठीक है, क्यों एक्टिव में है, तो ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, अब जब हम लोग इसका एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो हम लोग क्या लिखते हैं, हम लोग लिखते हैं they, they were helped, they were helped. आप ध्यान से देखिए, they were helped by, by her.
They were helped by her. ठीक है, अब जरा देखिए इसमें क्या हुआ, तो इस सेंटेंस में हम लोगों को क्या-क्या चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये दे सॉरी देम चेंज कर गया दे में, और ये जो सी था ये किसमें चेंज कर गया, हर में। यहाँ पे कौन से प्रेपोजिशन का यूज किया गया, तो यूज किया गया प्रेपोजिशन बाय का। अब जरा ध्यान दीजिए हमारा मेन वर्ब क्या है, ये है हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, ये हमारा हेल्पिंग वर्ब, ये क्या है, तो ये हमारा हेल्पिंग वर्ब। अब आप याद कीजिए, हम जब आपको टेंस पार्ट वन पढ़ा रहे थे तो टेंस के फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको बताया था कि पैसिव को पहचानने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है। कहीं भी कोई भी सेंटेंस आपको गिवन हो, कहीं भी कोई भी सेंटेंस यदि आपको गिवन हो, तो हमने आपको बताया था कि वो पैसिव में तभी माना जाएगा जब उसका फॉर्मेट आपको दिखाई पड़ेगा B E B plus verb का थर्ड फॉर्म, बताए थे। अब आप इसको याद कीजिए, इसको डिटेल में समझाते हुए हमने आपको बताया था कि बी ई बी का मतलब केवल ये बी वर्ड नहीं है, बल्कि इज एम आर हो, इज एम आर हो, इसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म आपको दिखाई दे तो सेंटेंस पैसिव में है। वॉज वर्ब के साथ यदि, वॉज वर्ब के साथ यदि आपको कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो सेंटेंस पैसिव में है। ये बी हो, ये बिन हो, या ये बिंग हो, बी हो, बिन हो, या ये बिंग हो, क्या हो, बिंग हो, इनके साथ यदि आपको कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो सेंटेंस पैसिव में है, और यदि इनमें से कोई भी दिखाई ना पड़े तो वो सेंटेंस कभी भी पैसिव में नहीं है। ठीक है, आप याद कीजिए हमने ये बातें आपको बताई थी कहाँ पे, टेंस पार्ट वन में। टेंस पार्ट वन में हमने आपको ये भी बताया था कि ये जो फॉर्मेट हम लोग पढ़ते हैं इसको छोड़ के आप कोई भी स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, कहीं कुछ भी पढ़ते हैं, सब का सब कहाँ पे है, तो एक्टिव में है। इस बात को आप ठीक से समझिए, इस बात को ठीक से समझिए, क्योंकि ये आपको कई बार कंफ्यूज करता हुआ नजर आएगा और आप में से ज़्यादातर बच्चे यहीं पे इन्हीं सेक्शंस में एक्टिव पैसिव को नहीं पहचान पाते। तो अब आप इसको रट्टा मार लीजिए, आप इसको याद कर लीजिए, याद कर लीजिए। कहीं भी आपको कोई भी सेंटेंस दिखाई देगा आप सिंपली बस केवल इतना चेक कर लेना भाई, और इतना यदि आपको उस सेंटेंस में इनमें से कोई भी एक यदि आपको उस सेंटेंस में दिखाई पड़े तो वो सेंटेंस रहेगा पैसिव में, अदरवाइज वो सेंटेंस माना जाएगा एक्टिव में। तो अब आप में से कई बच्चों के मन में डाउट हो सकता है, ऐसे बच्चे जिन्होंने हमारा टेंस पार्ट वन नहीं पढ़ा होगा या हमारा टेंस आप में से किसी ने नहीं पढ़ा होगा, तो उसके मन में एक डाउट क्रिएट हो सकता है। सर टेंस में, ट्रांसलेशन में हम लोगों ने बचपन से जो स्ट्रक्चर पढ़ा था या और भी जितने स्ट्रक्चर हम लोग पढ़ते हैं वो कहाँ पे हैं, वो एक्टिव में है या पैसिव में। भाई आप सिंपल सी बात समझिए, वो सारे के सारे कोई भी स्ट्रक्चर आप देखेंगे तो उसमें आप देखेंगे ये वाला फॉर्मेट यूज़ नहीं होता, ये वाला फॉर्मेट यूज़ नहीं होता है, इनमें से कोई भी वहाँ अप्लाइड होता हुआ दिखाई नहीं पड़ता है, नहीं पड़ता है। सीधी सी बात है कि वो सारे के सारे कहाँ हैं, तो एक्टिव में है। तो अब आप अपने कन्फ्यूजन को ठीक कर लीजिए, कन्फ्यूजन को आप सुधार लीजिए।
टेंस के आप जितने भी स्ट्रक्चर पढ़ते हैं या और कोई भी जितने भी आप स्ट्रक्चर पढ़ते हैं वो सारे के सारे स्ट्रक्चर कहाँ हैं, तो वो सारे के सारे स्ट्रक्चर हैं active voice में। ठीक है, चलिए अब यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं और धीरे-धीरे अपने वॉइस के सेक्शन को आगे बढ़ाते हैं। आपको हम थोड़ा सा आगे लेकर चलते हैं, समझाते चलें कि ये क्या है। अब जैसे अभी अभी हम लोगों ने जो पढ़ा उसके अकॉर्डिंग देखिए ये क्या दिखाई दे रहा है, वॉज वर, वॉज वर के साथ ये क्या है, ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में फिर एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है, सर कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होते हैं, जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होते हैं, हम लोग कैसे पहचाने कि कब वो सेकंड फॉर्म में है और कब वो थर्ड फॉर्म में है। इसके बारे में भी हमने आपको टेंस में पढ़ाया था। इसके बारे में हमने आपको टेंस में क्या पढ़ाया था भाई, तो इसको एक्सप्लेन करते हुए हमने आपको बताया था, आप सिंपली चेक कीजिए, आप सिंपली चेक कीजिए इसके पहले हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट है या नहीं। आप सिंपली क्या चेक करेंगे, इसके पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट है या नहीं, इसके पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट है या नहीं। अब आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, यदि हेल्पिंग वर्ब अवेलेबल हो, कोई भी ऐसा वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं रेगुलर वर्ब। और ऐसा कंफ्यूजन होने का कारण क्या है भाई, तो ऐसे बहुत सारे वर्ब होते हैं जिनके लास्ट में ईडी लगाकर हम लोग उसका सेकंड फॉर्म भी बनाते हैं और थर्ड फॉर्म भी बनाते हैं। ठीक है, इसी कारण से ये कंफ्यूजन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, उसके ठीक पहले आप चेक कीजिए, यदि कहीं भी कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, इनके ठीक पहले यदि कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, तो हम लोग इसको मानते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या मानते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म मानते हैं, सेकंड फॉर्म नहीं मानते। लेकिन ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, इसके ठीक पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे प्रेजेंट नहीं हो, कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट नहीं हो, तो ये काम करेगा वर्ब के सेकंड फॉर्म का, थर्ड फॉर्म का रोल ये प्ले नहीं करेगा। बात समझ में आ गई? तो यहाँ से ये कंफ्यूजन भी आपका दूर हो गया। अब चलिए इसके बाद हम लोग सीखें कि तो ट्रांजिटिव क्या होता है, इनट्रांजिटिव क्या होता है, क्योंकि एक्टिव से पैसिव सिर्फ और सिर्फ ट्रांजिटिव का बनता है, इनट्रांजिटिव का पैसिव नहीं बनता है। तो आइए इनकी भी चर्चा हम आपके साथ करते चलें कि वो कौन-कौन से कंडीशंस हैं जिनमें एक्टिव का पैसिव बनता है और जिनमें एक्टिव का पैसिव नहीं बनता है। आइए इनकी भी चर्चा हम आपके साथ यहीं पे साथ-साथ करते चलें। तो इनके सीखने के लिए सबसे पहले हम आपको लेकर चलते हैं एक छोटे से एग्जाम्पल पे, जैसे, जैसे she, she beats, she beats him. अब यहाँ पे देखिए जरा ध्यान से, यहाँ पे हम लोगों को क्या-क्या देखने को मिल रहा है। सबसे पहले ये क्या है हमारा, तो ये हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है, तो ये मेन वर्ब, ये क्या है, ये हमारा ऑब्जेक्ट। और जैसा कि अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया एक्टिव पैसिव के सारे डाउट क्लियर करने के लिए ये एक्टिव पैसिव में जितने भी आपको डाउट हो सकते हैं, आपके हर कंफ्यूजन का आंसर कौन देगा? तो आपके हर कंफ्यूजन का आंसर देगा मेन वर्ब। क्या देगा? मेन वर्ब देगा। तो अभी अभी सेंटेंस हमने लिखा था she beats him, she beats him. अब यहाँ पे ये क्या है? तो ये हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है? ये हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है? ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है? हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। और ये देखिए दूसरा फिर हम सेंटेंस लिख रहे हैं यहीं पे जिसमें वर्ब सेम रहेगा, यहाँ पे हमने फुल स्टॉप लगा दिया, ठीक है। अब इन दोनों सेंटेंसेस को आप जरा ध्यान से देखिए, दोनों सेंटेंस में देखिए ये जो बीट वर्ब है ये सेम है, दोनों का ये मेन वर्ब है, ये दोनों का सब्जेक्ट है, ठीक है। तो जो सब्जेक्ट है ये दोनों का कॉमन है, जो वर्ब है ये भी दोनों का कॉमन है, ठीक है। लेकिन ऊपर वाले केस में देखिए इसी को हम लोग कहते हैं ट्रांजिटिव। क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं ट्रांजिटिव। क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं ट्रांजिटिव। क्या बोलते हैं इसको? ट्रांजिटिव बोलते हैं। और नीचे वाले में इसी को हम लोग कहते हैं इनट्रांजिटिव। क्या कहते हैं? नीचे वाले में इसी को हम लोग कहते हैं इनट्रांजिटिव। इनट्रांजिटिव क्या है भाई? ट्रांजिटिव क्या है? देखिए हिंदी में आपने पढ़ा था सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। स मतलब साथ में, अ मतलब बिना, ठीक है, अ मतलब बिना, उसके बिना साथ में, ठीक है। अब देखिए इसी को हम लोग कहते थे अकर्मक। क्या कहते थे? इसी को हम लोग कहते हैं अकर्मक, और इसी को हम लोग कहते थे सकर्मक। सकर्मक, क्लियर। अब सकर्मक मतलब क्या है, अकर्मक मतलब क्या है? कोई भी वर्ब है, कोई भी मेन वर्ब है, उस मेन वर्ब का यदि ऑब्जेक्ट गिवन हो, मेन वर्ब का यदि ऑब्जेक्ट गिवन हो तो उसी को हम लोग कहते हैं सकर्मक। मेन वर्ब का ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो तो वही सेम वर्ब हो जाएगा सेंटेंस में इंट्रांजिटिव, अकर्मक। एक बात समझ में आ गई। चलिए इसके आगे और कुछ जानकारी हम आपको देते चले। देखिए इसके अलावा भी जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, आपको आगे पढ़ना है, हम सबों को आगे वॉइस में पढ़ना है। जैसे एक सेंटेंस हम लेते हैं, ही he loves, he loves her, he loves her. अब देखिए ये क्या है, ये सब्जेक्ट है, ये क्या है, ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कहा जाता है अकॉर्डिंग टू ग्रामर, ग्रामर हम लोगों को बताता है कि यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट का यूज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये है intransitive verb, I T V intransitive verb है। अब ये इंट्रांजिटिव कैसे हो गया भाई? अभी अभी तो सर आपने बताया था, या हम सबों ने बचपन से पढ़ा है, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट हो तो वो होता है ट्रांजिटिव वर्ब, वर्ब के बाद यदि ऑब्जेक्ट नहीं हो तो वो होता है इंट्रांजिटिव वर्ब, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट हो तो ट्रांजिटिव, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट नहीं हो तो वो इंट्रांजिटिव होता है। तो यहाँ तो ऑब्जेक्ट दिखाई पड़ रहा है, यहाँ तो ऑब्जेक्ट लिखा गया है, फिर कैसे ये हो रहा है, फिर ये कैसे इंट्रांजिटिव हो गया? तो इसको आइए हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा सीखते चलें, समझते चलें। देखिए इनको सीखना समझना भी काफ़ी आसान है। क्या इनका कॉन्सेप्ट है भाई? तो इनका कॉन्सेप्ट है कि ऐसा कोई भी वर्ब, ऐसा कोई भी वर्ब जिसको कंप्लीट होने के लिए कोई भी ऑब्जेक्ट, असिस्टेंट या हेल्पर की ज़रूरत नहीं हो, जिसको कंप्लीट होने के लिए, पूरा होने के लिए या पूरा करने के लिए हम में से किसी को किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु की कोई ज़रूरत नहीं हो, उसको हम लोग कहते हैं इंट्रांजिटिव।
ऐसा कोई भी वर्ब, आई रिपीट, हम फिर से रिपीट करें, ऐसा कोई भी वर्ब जिसको कंप्लीट होने के लिए आपको किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु की ज़रूरत नहीं हो, उसको हम लोग कहते हैं इंट्रांजिटिव। और जिसको कंप्लीट करने के लिए, जिसको कंप्लीट होने के लिए किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु की ज़रूरत हो, उसको हम लोग कहते हैं ट्रांजिटिव, उसको हम लोग कहते हैं सकर्मक। बात समझ में आई? अब कुछ एग्जाम्पल हम आपको दे के समझाने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले यहीं से हम लोग शुरुआत करते हैं। लाफ, लाफ का मतलब क्या होता है? हंसना। अब आप जरा ध्यान दीजिए, आप जरा इस बात पे ध्यान दीजिए, नोटिस कीजिए इस बात को। आपको हंसना हो, गाना हो, ठीक है, हंसना हो, रोना हो, सोचना हो, सोना हो, जगना हो, ऐसे काम को करने के लिए क्या आपको किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु की जरूरत होती है? नहीं होती। इस काम को आप खुद से करते हैं। हम जैसे आपसे कहें कि आप खड़े हो जाइए, जैसे मान लीजिए हम सब लोग ऑफलाइन क्लास में हो, हम आपको ऑफलाइन क्लास में यहाँ बोर्ड पे खड़े होकर पढ़ा रहे हो और आप सब लोग इधर सामने बैठे हुए हो। अब हम आप में से किसी भी एक स्टूडेंट से कहें चलो भाई खड़ा हो जाओ, तो आप जरा ध्यान दीजिए, वो स्टूडेंट खुद से खड़ा हो जाएगा या उसको दो चार लोग जाएंगे हाथ पकड़ के ऐसे उठाएंगे, उठो भाई खड़े हो जाओ सर बोल रहे हैं। ऐसा होगा क्या? नहीं होगा, ठीक है। और यदि मान लीजिए वो स्टूडेंट खड़ा हो गया, हम उससे कहें कि ठीक है बेटा बैठ जाओ, ठीक है, तो क्या वो स्टूडेंट खुद से बैठ जाएगा या फिर उसको बैठाने के लिए दो चार लोग जाएंगे, चलो भाई सर बोल रहे हैं तुम बैठ जाओ। तो आप ज़रा ध्यान दीजिए, हमें या आपको किसी को भी खड़ा होने के लिए, उठने के लिए, बैठने के लिए क्या किसी के हेल्प की ज़रूरत होती है? अब आप में से कुछ बच्चे जो बातूनी होते हैं, ऐसे बच्चे क्वेश्चन क्रिएट कर सकते हैं, सर अगर कोई आ, बीमार हो तो? भाई बीमार है उसकी कंडीशन अलग है। हम आप जो पढ़ते हैं वो नॉर्मल कंडीशन में पढ़ते हैं। किसकी चर्चा करते हैं? जो सामान्य तौर पे घटनाएं होती है उसी को तो हम लोग पढ़ते हैं। आप ध्यान दे के देखिए, आप किसी भी जगह कुछ भी पढ़ते हैं, जो नॉर्मल घटनाएं घटती हैं आप उसी को पढ़ते हैं। जैसे आप कंप्यूटर यदि सीखना जाते हैं, सीखने जाते हैं, कंप्यूटर सीखने आप जाते हैं तो कंप्यूटर में आप ध्यान दीजिए, वहाँ पे आप कंप्यूटर के बेसिक चीज़ों को सीखते हैं, न कि सीधा हैकिंग सीखना शुरू कर, कर देते हैं। तो हैकिंग का जो सेक्शन है वो कैसा है? पूरा अलग है। बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? आपको कोई भी डॉक्टर नॉर्मल से दवाई देता है, कोई भी नॉर्मल सी दवाई देता है, जैसे मान लीजिए हम लोगों को सर्दी खांसी बुखार हो जाए तो आप किसी मेडिसिन सेंटर पे जाके उससे पूछ के भी, किसी दवाखाना वाले से पूछ के भी उससे भी दवाई ले लेते हैं, आपकी बीमारी ठीक हो जाती है इन नॉर्मल, हाँ या ना। लेकिन कोरोना आ गया, कोरोना में आप नॉर्मल सर्दी खांसी ठीक करने के लिए दवा लेने जाइए, एक तो दुकानदार आपको देता नहीं था, याद कीजिए, ठीक है, और दुकानदार के सामने जाके दो चार बार छींक मार दीजिए, वो भी घबरा के भाग जाएगा, हाँ या ना। ऐसी घटनाएं घटती थी, ठीक है। तो ये असामान्य घटना थी, तो असामान्य थी ये, इसमें भी क्या था, सर्दी खांसी ही था।
ठीक है, कफ का प्रॉब्लम ही था, ब्रीदिंग का प्रॉब्लम ही था, जो नॉर्मल सर्दी खांसी होने पे, कफ का प्रॉब्लम होने पे किसी भी इंसान को होता है, लेकिन ये थोड़ा सा अलग था, इसलिए इसको अलग ट्रीट किया गया। बात समझ में आ रही है? तो सभी जगहों पे यही होता है, जो सामान्य घटनाएं घटती है उसी को हम लोग पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, और जो अलग से होती है उसके लिए आपको english grammar में विशेष रूप से एक्सेप्शन के तौर पे पढ़ाया गया, जो हमारे पास आपको नहीं मिलता। ठीक है, तो वो अलग से हम लोग एक्सेप्शन में पढ़ते थे, याद कीजिए। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो ये भी एक सामान्य सी प्रॉब्लम है। अब जरा ध्यान दीजिए, हम आपको खुद यहाँ पे कंफ्यूज करना शुरू करते हैं। देखिए एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। क्या एग्जाम्पल है दूसरा भाई? हम यदि आपसे कहें कि बता दो कि ये बात, बात मीन्स क्या होता है? स्नान करना। ठीक है, तो स्नान करने के लिए आपको ये पहले बताइए कि जो वर्ब है बात, ये ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है। तो आप में से कई बच्चे यहाँ पे सोचना शुरू करेंगे, सर स्नान तो हम लोग खुद ही से कर लेते हैं। कई बच्चे सोचना शुरू करेंगे, सर स्नान करने के लिए पानी होना चाहिए। ठीक है, कई बच्चे ये सोचेंगे सर स्नान करने के लिए साबुन होना चाहिए, शैम्पू होना चाहिए, डीओ होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, बहुत तरीके की चीज़ें होनी चाहिए। ठीक है, तो अब उनके मन में आएगा, आप में से कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर ये ट्रांजिटिव है इस एंगल से, कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये इनट्रांजिटिव है इस एंगल से। ठीक है, अब हम यहाँ पे आपका कंफ्यूजन सारा दूर किए देते हैं। सबसे पहले ये बताइए, लाफ मतलब हंसना, तो क्या मुर्दे हंसते हैं? नहीं। ठीक है, अब जरा आप ध्यान दीजिए, हम आपसे कहते हैं खड़ा हो जाइए, तो खड़ा होने के लिए क्या आपको बेस चाहिए या नहीं चाहिए? धरती चाहिए, जमीन चाहिए, सोने के लिए, जगने के लिए, उठने के लिए, बैठने के लिए आपको बेस चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए। तो ये तो फंडामेंटल चीज़ है, इसके बिना कुछ कंप्लीट हो ही नहीं सकता। बात समझ में आ रही है? जैसे कि आप में से ज़्यादातर बच्चे पानी को छोड़ के जितनी भी चीज़ें आप सोच पाते हैं सब आप सोच लीजिए, स्नान करने के लिए ये सारी चीज़ें आपके बाथरूम में अवेलेबल करवा दी जाए, पानी अवेलेबल नहीं करवाया जाए, पानी बंद हो, पानी नहीं आ रही हो नल में, तो आप याद कीजिए आप इस वर्ब को कंप्लीट कर पाएंगे क्या? आप स्नान कर पाएंगे क्या? नहीं। नहीं तो यही वर्ब क्या हो गया? ट्रांजिटिव, सॉरी इंट्रांजिटिव। बात को ठीक से समझिए। अब जैसे इंसान को जीने के लिए तीन चीज़ें फंडामेंटल हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। लेकिन आज के डेट में हम लोगों का जो मोबाइल है, जो गाड़ी है, या और भी ऐसी कई चीज़ें जैसे इंटरनेट, ठीक है, नेट कनेक्टिविटी बहुत ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें क्या है, एड ऑन हो गई है। लेकिन मूल मूलभूत चीज़ें अभी भी किसी भी इंसान के लिए, ह्यूमन बींग्स के लिए क्या है, रोटी, कपड़ा और मकान। बात समझ में आ रही है? इन द सेम वे बात को कंप्लीट करने के लिए हमारे आपके जो पूर्वज थे, डिटर्जेंट, सोप, ठीक है, या इस तरीके के जितने भी एडिशनल चीज़ें आई हैं हमारे आपके लाइफ में, बाथरूम में, ये सब के सब क्या है, बाद में एड ऑन हुई है, हज़ारों साल पहले, सैकड़ों साल पहले इसमें से कोई भी चीज़ नहीं थी। तब हमारे आपके जो एंसेस्टर थे, जो पूर्वज थे, वो केवल पानी के द्वारा इस प्रोसेस को फुलफिल किया करते थे। किसके मदद से? सिर्फ और सिर्फ पानी की मदद से। ठीक है, बात समझ में आई? तो कहने का मतलब यह है कि ये बात क्या है, ये एक ऐसा वर्ब है, या यहाँ पे हम लोग ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव के डेफिनेशन को थोड़ा सा इंप्रूव कर लें, एडवांस में कर लें।
अब देखिए हम लोग का रिफर्बिश होके इम्प्रूव होके नया डेफिनेशन क्या तैयार होता है। तो ऐसा कोई भी वर्ब जिसको कंप्लीट करने के लिए हम लोगों को केवल फंडामेंटल चीज़ों की ज़रूरत होती है, केवल और केवल फंडामेंटल चीज़ों की ज़रूरत होती है, उसको हम लोग कहते हैं इंट्रांजिटिव। जो केवल फंडामेंटल चीज़ों की मदद से कंप्लीट हो जाते हैं उसको हम लोग कहते हैं इंट्रांजिटिव। और जिसको कंप्लीट होने के लिए फंडामेंटल चीज़ों के अलावा कहीं और चीज़ों की ज़रूरत होती है उसको हम लोग कहते हैं ट्रांजिटिव। ठीक है, बात समझ में आई। जैसे अब यदि हम आपसे कहें बीट, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने एक एग्जांपल लिया था सी बीट्स, तो वो बीट्स। अब ये देखिए ये सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे था इंट्रांजिटिव, ये सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे था इंट्रांजिटिव। लेकिन हम यदि आपसे पूछें कि ये सिंपली आप बीट बता दीजिए, तो बीट का मतलब क्या होता है? पीटना। बीट का मतलब क्या होता है? पीटना। तो पीटने के लिए कुछ चाहिए कि नहीं? आप किसको पीटिएगा? हाथ आप हवा में ऐसे ले लीजिए, ऐसे ऐसे हिलाते रहिए, क्या आप किसी को पीट पाएंगे? नहीं। मतलब कोई ना कोई ऑब्जेक्ट होना चाहिए, कोई इंसान होना चाहिए, जानवर होना चाहिए, वस्तु होना चाहिए। तो यदि कुछ फंडामेंटल होना चाहिए, फंडामेंटल क्या था? तो फंडामेंटल ये कि पीटने वाला क्या होगा, वो एनर्जेटिक होना चाहिए, लिविंग होना चाहिए। जैसे आप कभी कहीं किसी मंदिर में जाते हैं तो वहाँ पे आप देखेंगे घंटे बजाने के लिए सामने या सुबह में जो आरती होती है तो वहाँ घंटे बजाने के लिए कई लोग होते हैं, ठीक है, या और भी जो वहाँ इंस्ट्रूमेंट बजाए जाते हैं उसको बजाने के लिए लोग होते हैं। कई जगहों पे लोगों का अभाव होता है तो आप वहाँ पे देखेंगे मशीन होता है, मशीन लगा होता है, आप ऐसे बटन दबा दीजिए और मशीन क्या करता है, उसको ऐसे ऐसे पीटना शुरू करता है। तो उसके अंदर एनर्जी होनी चाहिए कि नहीं? ठीक है, तो एनर्जी होनी चाहिए, उसके लिए करंट इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए। केवल करंट और इलेक्ट्रिसिटी से वो मशीन यदि ऐसे ऐसे पीटना शुरू करे, हिलना डुलना शुरू करे, तो क्या घंटी बजेगी? नहीं। उसके लिए दूसरा कोई प्लेट ऐसे होना चाहिए जिस पे वो स्ट्राइक करेगा, जिस पे वो टकराएगा, टकराएगा उसको एडिशनल चीज़ें चाहिए, चाहिए तो वो क्या हो गया, वो हो गया ट्रांजिटिव। बात समझ में आई। कट मतलब क्या होता है? काटना। काटने के लिए आपको चाकू दे दिया जाए, काट लो, काट पाएंगे? नहीं। वॉश मतलब धोना, क्लीन मतलब साफ करना, ठीक है। आपको वॉश करने के लिए जैसे डिटर्जेंट मान लो दे दिया गया, सर्फ एक्सेल आपको दे दिया गया, चलो भाई साफ कर लो, क्या साफ कर ले? कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए? बात समझ में आ रही है? कुछ चाहिए, चाहिए तो कपड़ा चाहिए, कुछ और चीज़ें चाहिए, चाहिए तो वो क्या हो गया? ट्रांजिटिव। नहीं चाहिए तो इंट्रांजिटिव। कब? जब विदाउट सब्जेक्ट विदाउट सेंटेंस आपसे पूछा जाए तब, विदाउट सेंटेंस आपसे पूछा जाए तब ये हो गया ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव का कॉन्सेप्ट। अब देखिए ये हम आपको क्यों सिखा रहे थे, ये हम आपको क्यों समझा रहे थे, इसकी हम सबों को ज़रूरत क्या थी? तो इसकी ज़रूरत हम सबों को सिर्फ और सिर्फ इसलिए थी क्योंकि यहाँ पे लाभ को बताया गया कि लाभ क्या है, इंट्रांजिटिव है, और ये इंट्रांजिटिव है इसलिए आप यहाँ पे हर का यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान दीजिए, तो ऐसे सेंटेंस में चूंकि ये इंट्रांजिटिव है इसलिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट का यूज हम लोग नहीं कर सकते, ठीक है, और तब इसका पैसिव भी पॉसिबल नहीं है, इसका पैसिव भी पॉसिबल नहीं है, पैसिव पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, ये दुनिया के जितने भी इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं, दुनिया के जितने भी इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं सबको हम लोग ट्रांजिटिव बना लेते हैं। दुनिया के जितने भी इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं सबको हम लोग ट्रांजिटिव बना लेते हैं।
With the help of preposition, with the help of preposition, with the help of preposition. किसकी मदद से? तो प्रीपोजिशन की मदद से दुनिया के सारे इंट्रांजिटिव को हम लोग क्या बना लेते हैं? तो हम लोग बना लेते हैं ट्रांजिटिव। क्या बना लेते हैं? ट्रांजिटिव। अब ये देखिए एक प्रीपोजिशन हमने यूज कर लिया एट, अब यहाँ पे हम हर लिखेंगे, अब ये सेंटेंस सही है। अब यही ऊपर में था इंट्रांजिटिव, अब यहाँ पे ये बन गया transitive with the help of preposition. अब ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है, अब ये सेंटेंस हमारा करेक्ट है। बात समझ में आ रही है। और अब इसका पैसिव बनेगा, अब इसका पैसिव बनेगा, इसका पैसिव पॉसिबल है, इसका पैसिव पॉसिबल है। ये बात समझ में आ रही है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और कुछ एक सेंटेंसेस का एक्टिव से पैसिव बनाना हम लोग सीखते हैं। टेंस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन का एक्टिव से पैसिव बनाना हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं, सीखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अब हम आपको फिर से यहाँ पे बताते चलें कि एक्टिव से पैसिव बनाने के लिए क्या-क्या हम लोग करते हैं। एक्टिव से पैसिव जब हम लोग बनाते हैं तो क्या-क्या करते हैं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों एक दूसरे से आपस में यहाँ पे इंटरचेंज करते हैं और दोनों का केस भी चेंज करते हैं, ठीक है। चलिए ये पहला कंडीशन हो गया। अब इसके बाद दूसरा कंडीशन हमारा क्या है, तो दूसरा कंडीशन है कि इसमें पैसिव में, कहाँ पे, पैसिव में, आप इसको यहाँ पे नोट करते चलें, इसको याद करते चलें, ज़्यादा बेहतर है कि आप इसको लिखते हुए चलें। पैसिव में हम लोग हमेशा और हमेशा वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं, वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं ऑलवेज। ऑलवेज किसका यूज़ करते हैं, वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं, वर्ब के थर्ड फॉर्म का। और पैसिव में, पैसिव में ही हम लोग प्रीपोजिशन बाय का यूज़ करते हैं इन जनरल। पैसिव में हम लोग किसका यूज़ करते हैं, प्रीपोजिशन बाय का यूज़ करते हैं। किसका, प्रीपोजिशन बाय का यूज़ करते हैं इन जनरल, सामान्य तौर पे, सामान्य तौर पे हम लोग प्रीपोजिशन बाय का यूज़ करते हैं। कब करते हैं, सामान्य तौर पे करते हैं। कहाँ पे करते हैं, पैसिव में, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। इन जनरल सामान्य तौर पे, आम तौर पे हम लोग पैसिव में प्रीपोजिशन बाय का यूज करते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और कुछ कॉन्सेप्ट को हम लोग सीखना शुरू करते हैं। तो अब यहाँ से आगे बढ़ने के पहले सबसे पहले हम आपको दिखाते चले कि ये प्रोनाउन का टेबल है और इस प्रोनाउन के टेबल में आप जरा ध्यान दीजिए, ये जो सब्जेक्टिव केस है और ऑब्जेक्टिव केस है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो हमारा सब्जेक्टिव केस है, कौन सा केस है ये, तो ये हमारा सब्जेक्टिव केस, इसका जम के यूज होता है, इसी को सब्जेक्टिव कहते हैं या नॉमिनेटिव भी कहते हैं। ये है हमारा ऑब्जेक्टिव केस, इसका भी जम के यूज होता है। तो एक्टिव से पैसिव में जब हम लोग चेंज करते हैं तो ये इसमें कन्वर्ट करेगा, ये इसमें कन्वर्ट करता है, ठीक है। बाकी चीज़ें सामान्य, ये दोनों चेंज नहीं करता है। और हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आगे चल के चूंकि हम लोगों को नरेशन भी पढ़ना है, नरेशन अपने एसएससी एग्जाम में पूछा जाता है, तो नरेशन का क्वेश्चन या नरेशन का जो चैप्टर है वो आप सबों को ईजी लगे, इजी होने के लिए आपको ये प्रोनाउन का टेबल जैसे हमने लिखा है इसी तरीके से आपको फ्रॉम लेफ्ट टू राइट याद होना चाहिए। इसको हम लोग कहते हैं आई फैमिली, इसको कहते हैं वी फैमिली। ये दोनों कौन सा पर्सन है, तो इन दोनों का पर्सन है फर्स्ट पर्सन। यू को कहते हैं हम लोग यू फैमिली, और ये कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन। इन तीन वर्ड को छोड़कर, अर्थात आई, वी और यू, इन तीन वर्ड को छोड़ दे तो बाकी सारे के सारे कौन से पर्सन कहलाते हैं, तो बाकी सारे के सारे कहलाते हैं थर्ड पर्सन। बात समझ में आ रही है? चलिए फटाफट इनके आगे निकलते हैं हम लोग। तो अब इसके आगे हम लोगों को क्या पढ़ना है भाई, इसके आगे हम लोगों को पढ़ना है यहाँ से टेंस बेस्ड है। अब टेंस का स्ट्रक्चर हम आपको बताते चले, टेंस का हम आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर बताते चले। सबसे पहले एज अ होल हम आपको बताते चले, एज अ होल हम आपको बताते चले। देखिए present indefinite, present indefinite का मतलब सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट नहीं। प्रेजेंट इंडेफिनिट का मीनिंग क्या होता है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का मीनिंग होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। प्रेजेंट इंडेफिनिट का मीनिंग क्या होता है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का मीनिंग होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ठीक है। तो इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, ये होता है एक्टिव में। इधर देखिए हम लेफ्ट साइड में जो लिख रहे हैं ये होगा एक्टिव, और इधर राइट साइड में जो हम लिखेंगे ये होगा पैसिव, ये होगा पैसिव का स्ट्रक्चर। तो इसको हम लोग किसमें चेंज करते हैं, इसको हम लोग चेंज करते हैं is am are, is am are, is am are plus verb की थर्ड फॉर्म में, is am are plus verb की थर्ड फॉर्म, ठीक है। आप वर्ब के अकॉर्डिंग भी इसको सीख सकते हैं। दूसरा पास्ट एंड डिफरेंट की यदि हम बात करें तो पास्ट एंड डिफरेंट का स्ट्रक्चर होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म, ये होता है एक्टिव में। अब इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, तो इसको हम लोग चेंज करते हैं वॉज वर, इसको किसमें चेंज करते हैं, वॉज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में, वॉज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। फ्यूचर एंड डिफरेंट की बात करें तो फ्यूचर एंड डिफरेंट का स्ट्रक्चर क्या होता है, सैल या विल, सैल या विल प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। इसको हम लोग किसमें चेंज करते हैं, तो इसको हम लोग चेंज करते हैं सैल विल, इसको हम लोग चेंज करते हैं सैल या will plus B E B plus verb का third form, shall will plus B E B plus verb का थर्ड फॉर्म। हम लोग इसको इसमें चेंज करते हैं। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ और स्ट्रक्चर हम लोग सीखते हैं और देखते हैं। आप इसको याद रखिएगा, लेफ्ट साइड में हम क्या लिख रहे हैं, तो इधर लिख रहे हैं एक्टिव और इधर लिख रहे हैं पैसिव, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कंटिन्यूअस से। प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात करें तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर क्या होता है, is am are, is am are plus verb की fourth form that is I N G form, verb की fourth form that is I N G form, ये एक्टिव का स्ट्रक्चर होता है। पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो पैसिव में हम लोग यूज करते हैं is am are, is am are plus being, is am are plus being plus verb की third form, is am are plus being plus verb की थर्ड फॉर्म, ठीक है। अब चलिए इसके आगे पास्ट कंटिन्यूअस की बात करें। पास्ट कंटिन्यूअस का एक्टिव में स्ट्रक्चर क्या होता है, तो एक्टिव स्ट्रक्चर होता है वॉज वर प्लस वर्ब की फोर्थ फॉर्म। इसको कन्वर्ट करते हैं हम लोग वॉज वर, वॉज या वर प्लस बिंग, वॉज या वर प्लस बिंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म।
अब आपके मन में डाउट आएगा, सर फ्यूचर कंटिन्यूअस का क्या होगा, फ्यूचर कंटिन्यूअस का क्या होगा? भाई फ्यूचर कंटिन्यूअस का पैसिव पॉसिबल नहीं है, फ्यूचर कंटिन्यूअस का पैसिव नहीं बनता, फ्यूचर कंटिन्यूअस का पैसिव नहीं बनता। देखिए टेंस कितने हैं, तीन, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, और तीनों के चार चार टाइप्स होते हैं, indefinite, continuous, perfect and perfect continuous. तो हम आपको यहीं पे बताते चलें कि किसी भी परफेक्ट कंटिन्यूअस का, किसी भी परफेक्ट कंटिन्यूअस का पैसिव नहीं बनता। तो टोटल कितने हैं, तीन, तीनों के कितने टाइप से, चार, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, टाइप के साथ कितने हो गए, टोटल हो गए थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है, तीन चौका बारह। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग समझें तो बारह में से तीन परफेक्ट कंटिन्यूअस तो निकल गए, बारह में से तीन कंटिन्यूअस तो निकल गए, अब कितने बचे, नाइन, और नाइन में से एक फ्यूचर कंटिन्यूअस का भी पैसिव नहीं बनता, तो नाइन में से फिर एक चला गया, कितना बचा, एट। यानी कि केवल इंडेफिनिट के सबके बनते हैं, कंटिन्यूअस में पास्ट के कंटिन्यूअस के बनते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस के बनते हैं, फ्यूचर कंटिन्यूअस के नहीं बनते। परफेक्ट की बात करें तो परफेक्ट में तीनों के बनते हैं, चाहे वो प्रेजेंट हो, पास्ट हो या फ्यूचर हो। परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात करें तो तीनों में से किसी के नहीं बनते, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लोग परफेक्ट की तरफ चलते हैं। अब हम आपको लेकर चलते हैं परफेक्ट में। देखिए प्रेजेंट परफेक्ट के एक्टिव की बात करें, इधर लेफ्ट में एक्टिव और राइट में हम लिख रहे हैं पैसिव, ठीक है। तो एक्टिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है हैज या हैव, हैज या हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। इसका पैसिव बनाते हैं तो हम लोग लिखते हैं हैज या हैव, हैज या have plus been, plus been plus verb की थर्ड फॉर्म। आप इन सारे स्ट्रक्चर्स को याद रखिए तो ज़्यादा बेहतर है। और यदि पास्ट की बात करें तो पास्ट में हम लोग यूज करते हैं हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसको किस में कन्वर्ट करते हैं, तो इसको कन्वर्ट करते हैं had plus been, had plus been, had plus been plus verb के थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। फ्यूचर की यदि बात करें तो फ्यूचर में हम लोग यूज करते हैं शैल या विल, शैल या विल प्लस हैव, शैल या will plus have plus verb की थर्ड फॉर्म। इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, तो इसको हम लोग कन्वर्ट करते हैं शैल या विल, शैल या विल प्लस हैव, शैल या will plus have plus been, plus been plus verb की थर्ड फॉर्म। इसमें हम लोग इसको कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे की चर्चा कर लें। यदि कोई मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब आपको दिखाई दे तो उसका कैसे बनाते हैं। कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो, कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो, तो इसके साथ यदि ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे तो ये एक्टिव का पैटर्न होता है। इसका पैसिव जब हम लोग बनाते हैं तो मॉडल वर्ब को हम लोग चेंज नहीं करते हैं। जो भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब आपको गिवन हो वो रहेगा ही, वो चेंज नहीं करेगा।
जैसे कैन है तो कैन ही लिखेंगे, कैन का कुड हम लोग कन्वर्ट नहीं करेंगे, शैल का शुड हम लोग कन्वर्ट नहीं करेंगे, विल का वुड हम लोग कन्वर्ट नहीं करेंगे, मे का माइट, माइट का मे नहीं बनाएंगे, ठीक है। इस तरीके से इसके साथ क्या करते हैं तो हम लोग यूज करते हैं B E B plus verb का third form, B E B plus verb का थर्ड फॉर्म, ये हो गया आपका पैसिव, ठीक है। इसका भी परफेक्ट आपको देखने को मिलता है, क्या मिलता है तो कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा कि मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब होगा, इसके साथ हैव होगा और हैव के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज किया गया होगा। ये एक्टिव में आपको ऐसा कभी-कभी देखने को मिलेगा। जब आप इसका पैसिव बनाते हैं तो पैसिव में आप यूज करेंगे modal auxiliary verb plus have plus have plus been plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, ये आपको देखने को मिलेगा। एक और बचता है आपका इन्फिनिटी। इन्फिनिटी क्या होता है तो टू टू के साथ हम लोग यूज करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू के साथ क्या यूज करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये होता है एक्टिव। इसका जब हम लोग पैसिव बनाते हैं तो इसी को हम लोग लिखते हैं टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्या लिखते हैं तो हम लोग लिखते हैं टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में इसको कन्वर्ट करते हैं। ये था एक्टिव, इसी का बन गया ये पैसिव। बात समझ में आई? तो ये मूलभूत स्ट्रक्चर्स थे, मूलभूत स्ट्रक्चर्स थे, बेसिक स्ट्रक्चर्स थे, जिसका यूज आपके वॉइस में एक्टिव पैसिव, पैसिव एक्टिव में हम लोग जम के करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से आगे बढ़ाते हैं, आपको कुछ और सेक्शन की तरफ लेकर चलते हैं। इन सारे स्ट्रक्चर्स को हमने आपको एक साथ बताया, इसको देख के आप में से कई बच्चों के मन में कंफ्यूजन क्रिएट हो, हो सकता है। सर ने बताया कि हम आपको बेसिक से लेके चलेंगे, एक एक चीज़ों को बारीकी से पढ़ेंगे, वन बाय वन पढ़ेंगे, स्टेप वाइज स्टेप पढ़ेंगे और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को बनाते चलेंगे। लेकिन ये क्या, ये तो सारे स्ट्रक्चर को एक साथ सर ने पढ़ा दिया और क्वेश्चन एक भी डिस्कस नहीं हुआ। भाई ये बेसिक तौर पे हम आपको बता रहे थे कि आप इसको कॉपी में नोट्स बनाकर लिख कर रख लेंगे, आप इसको याद कर लें, ठीक है। क्योंकि आम तौर पे आपका जो माइंडसेट बना हुआ है वो कुछ इस तरीके का होता है। किस तरीके का होता है तो हम आपको दिखाते चलें। आपका एक माइंडसेट बना होता है कि इस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन गिवन होता है और इसका इंस्ट्रक्शन होता है change the voice of following question, ठीक है। तो ऐसे आपको क्वेश्चन गिवन होता है, आप इसका वॉइस पहचानिए कि जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो एक्टिव में है या पैसिव में है, और एक्टिव में है तो पैसिव में कन्वर्ट कीजिए, पैसिव में है तो एक्टिव में कन्वर्ट कीजिए, ठीक है। एसएससी में आमतौर पे बच्चों का अवधारणा इसी प्रकार का बना हुआ होता है। अब हम आपको यहाँ पे अवेयर करते चलें, वॉइस से क्वेश्चन न सिर्फ इसी प्रकार से पूछे जाते हैं बल्कि सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी देखने को मिलते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स में भी देखने को मिलते हैं, कॉमन एरर या एरर डिटेक्शन का जो सेक्शन है उसमें भी आपको देखने को मिलता है, क्लोज टेस्ट में भी आपको देखने को मिलता है। तो जब इससे क्वेश्चन आपके, अ, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में, या कॉमन एरर वाले सेक्शन में पूछे जाएंगे, फिलर्स में पूछे जाएंगे, क्लोज टेस्ट में पूछे जाएंगे, तो वहाँ पे ये इंस्ट्रक्शन गिवन नहीं होता है कि आप इसको एक्टिव में कन्वर्ट करें या पैसिव में कन्वर्ट करें। तब उस समय आप उसके स्ट्रक्चर के माध्यम से उसको पहचानेंगे और उसी के माध्यम से आप उसको एक्टिव पैसिव जिस सेंस की वहाँ पे सेंटेंस में ज़रूरत होगी आप उसका यूज़ करेंगे। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो अब इस सेक्शन की तरफ हम लोग चलेंगे वन बाय वन, एकदम आराम से, इत्मीनान से। यहाँ पे हम आपको थोड़ा सा समझाते चले। प्रेजेंट इंडिफिनिट का स्ट्रक्चर हमने आपको क्या पढ़ाया था, तो प्रेजेंट इंडिफिनिट का स्ट्रक्चर हमने आपको बताया था अभी अभी थोड़ी देर पहले कि सबसे पहले आपको क्या करना था, तो सेंटेंस में मेन वर्ब को पकड़ना था। मेन वर्ब में आपको क्या दिखाई देगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। और फिर इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, तो हम लोग इसको कन्वर्ट करते हैं is am are, is am are और इसके साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म में। ठीक है, यही अभी हमने आपको बताया था। और ये देखिए, ये जो सेंटेंस है, अब इस सेंटेंस को जरा आप ध्यान से देखिए। इन दोनों सेंटेंस में आपको क्या देखने को मिल रहा है। <clears throat> इन दोनों सेंटेंस में सबसे पहले हमने आपको क्या बताया, एक्टिव पैसिव के सारे डाउट का आंसर कौन करेगा, मेन वर्ब। तो सबसे पहले आप मेन वर्ब को पकड़िए, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट। अब ये जो सिंग है ये कौन सा वर्ब का फॉर्म है, तो ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म देख लीजिए। तो इसका टेंस कौन सा हो गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, is am are plus verb के थर्ड फॉर्म में। ठीक है, यहाँ पे जो आपको सेंटेंस दिखाई दे रहा है आप इसको जरा पकड़िए। ये क्या है, ये हमारा मेन वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट। ठीक है, <clears throat> तो इस तरीके से ये सेंटेंस हो गया। अब ये प्लक्स क्या है, तो ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसका टेंस क्या हो गया, तो इसका टेंस हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट। ठीक है, इसके बारे में हमने आपको पहले से बता रखा है। आइए एक बार फिर से इन अ ब्रीफ हम आपको टेंस को पहचानना भी, इन अ ब्रीफ हम आपको टेंस को पहचानना भी बताते चले, रिवाइज करवा दें ताकि आपको वॉइस को पहचानने में, वॉइस के क्वेश्चन को बनाने में कहीं कोई दिक्कत नहीं जाए। देखिए ये जो वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, जैसे वर्ब के first form, second form, verb के थर्ड फॉर्म, वर्ब का ये फोर्थ फॉर्म और वर्ब का ये फिफ्थ फॉर्म, ये पांच फॉर्म होते हैं किसी भी वर्ब के। एक छोटा सा आसान सा एग्जांपल लेते हैं इट का। ये होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसका सेकंड फॉर्म क्या होता है it, third form क्या होता है इटन। और ये क्या होता है भाई, तो ये होता है ईटिंग, इसमें हमेशा I N G लगा होता है। फोर्थ फॉर्म में हमेशा I N G लगा होता है, फिफ्थ फॉर्म में हमेशा एस ई एस लगा हुआ होता है। ठीक है, अब आप देखिए इसका टेंस को कैसे पहचानेंगे, कैसे डिटरमिन करेंगे, सेंटेंस को देखते हैं। वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है इसका टेंस होता है प्रेजेंट, क्या होता है प्रेजेंट। सेकंड फॉर्म का टेंस क्या होता है, तो ये होता है पास्ट। ठीक है, ये देखिए जो फिफ्थ फॉर्म होता है इसका टेंस भी होता है प्रेजेंट, क्या होता है, तो इसका टेंस भी होता है प्रेजेंट। ठीक है, ये जो फोर्थ फॉर्म होता है I N G form होता है, इसका यूज हमेशा और हमेशा किसी न किसी कंटिन्यूअस में होता है, इसलिए इसको हम लोग समझने के दृष्टिकोण से रखेंगे कंटिन्यूअस में। अब आपको टॉर्चर कौन करता है, फंसाता कौन है, बेवफाई कौन करता है, तो यही करता है। अब इसका स्ट्रक्चर क्या है भाई, तो ये देखिए ये जो वर्ब का थर्ड फॉर्म है इसका दो दो प्रकार से यूज हम लोग सेंटेंस में करते हैं। किसी भी गिवन सेंटेंस में इसका यूज हम लोग दो प्रकार से करते हैं। कैसे करते हैं आइए इसको सीखते चलें।
ये यदि हैव के साथ आपको दिखाई पड़े, हैव के साथ दिखाई पड़े, हैव के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया गया हो तो ये कहलाएगा परफेक्ट। इसका टेंस क्या कहलाएगा, तो इसी का टेंस कहलाएगा परफेक्ट, ठीक है। और यदि ये वर्ब बी के साथ दिखाई पड़े, बी ई बी प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में आपको दिखाई पड़े, तो इसी को हम लोग कहेंगे पैसिव। क्या कहेंगे, इसी को हम लोग कहेंगे पैसिव। और पैसिव का मतलब हम आपको बता चुके, is M R plus verb की third form, was verb plus verb की थर्ड फॉर्म, बी हो, बिंग हो, बिन हो, उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब हैव का मतलब केवल हैव नहीं है, हैव का भी पांच फॉर्म होता है भाई। हैव का पांच फॉर्म कौन, कौन कौन सा होता है, तो हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज। तो हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज, इन पांचों में से किसी भी फॉर्म के साथ, पांचों में से किसी के साथ भी, यानी कि हैव फैमिली के साथ कहीं भी हैव का कोई भी मेंबर हो, हैव का कोई भी फॉर्म हो, उसके साथ यदि आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो उस गिवन सेंटेंस का स्ट्रक्चर हम लोग रखेंगे परफेक्ट में। कैसे रखेंगे, आइए ये भी हम आपको यहाँ पे अभी के अभी तुरंत हम आपको इम्प्लीमेंट करके दिखाते हैं कैसे आप किसी भी गिवन सेंटेंस के टेंस को पहचानेंगे। तो ये देखिए ये क्या था हमारा, ये देखिए ये क्या था, तो ये था वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो गया प्रेजेंट, और ये चूंकि प्रेजेंट में है, ठीक है, प्रेजेंट है, तो वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म है, वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म है या वर्ब का जो फिफ्थ फॉर्म है, वर्ब का जो फिफ्थ फॉर्म है, ये यदि सेंटेंस में इकलौता वर्ब के रूप में यूज किया गया हो तो सबसे पहले फर्स्ट फॉर्म या, या फिफ्थ फॉर्म को देख के हम लोग इसका टेंस क्या बताएंगे, प्रेजेंट। और ये यदि उस सेंटेंस में सिंगल वर्ब के रूप में यूज किया गया हो, सिंगल वर्ब के रूप में यूज किया गया हो, तो इसी को हम लोग कहेंगे इंडेफिनिट। क्या कहेंगे, इसी को हम लोग कह देंगे इंडेफिनिट। क्या कहेंगे, इसी को बोलेंगे हम लोग इंडेफिनिट। बात समझ में आ गई। अब फिर यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा और आगे लेकर चलते हैं हम आपको। यदि कहीं भी किसी भी सेंटेंस में वर्ब का सेकंड फॉर्म आपको दिखाई पड़े तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इसी को बोलेंगे पास्ट। और ये यदि उस सेंटेंस में इकलौते वर्ब के रूप में, सिंगल वर्ब के रूप में यूज किया गया हो तो इसी को हम लोग कह देंगे इंडेफिनिट। क्या बोलेंगे, इसी को बोलेंगे इंडेफिनिट, ठीक है। और सिमिलरली इसी प्रकार से यदि आपको शैल विल के साथ, यदि आपको कहीं भी शैल या विल के साथ, यदि आपको कहीं भी शैल या विल के साथ, शैल या विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई पड़े, क्या दिखाई पड़े, शैल या विल के साथ यदि आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई पड़े तो इसी को हम लोग कहेंगे, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, तो इसी को हम लोग कहेंगे फ्यूचर। क्या कहेंगे, इसी को हम लोग कहेंगे फ्यूचर। और यदि शैल विल के बाद यदि फर्स्ट फॉर्म हो, इनके अलावा और कोई दूसरा वर्ब अवेलेबल नहीं हो, तो उसी को हम लोग कहेंगे फ्यूचर इंडेफिनिट। क्या कहेंगे, फ्यूचर इंडेफिनिट कहेंगे। क्या कहेंगे, तो उसी को हम लोग कहेंगे फ्यूचर इंडेफिनिट, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए तो अब यहाँ से हम आपको कुछ सेंटेंस को पहचानना सिखाते हैं और कुछ एक सेक्शन में हम आपको लेकर चलते हैं। जैसे आप यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे आपको ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म दिखाई दे रहा है।
देखिए इसको हम लोग पहचानना सीखे। सबसे पहले ये इज़ क्या है, ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। कैसे है भाई, इस वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कैसे है? तो जो वर्ब बी होता है उसके पांच फॉर्म होते हैं। जो वर्ब बी होता है उसके पांच फॉर्म होते हैं भाई, ठीक है, उसके भी पांच फॉर्म होते हैं। और ये पांचों फॉर्म कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे रखते हैं हम लोग एम को, यहीं पे हम लोग रखते हैं आर को, यहाँ पे रखते हैं किसको, तो यहाँ पे रखते हैं हम लोग वॉज वर को, किसको रखते हैं, वॉज वर को, यहाँ पे रखते हैं बिन को, यहाँ पे रखते हैं बिंग को, किसको, बिंग को, और यहाँ पे रखते हैं हम लोग इज को। यहाँ पे वर्ब बी होता है और यहीं पर वर्ब बी होता है, ठीक है। अब आप देख लीजिए इज क्या है, तो इज है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम लोग प्रेजेंट। क्या बोलेंगे, प्रेजेंट, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। तो इसको क्या बोल दिए हम लोग, इसी को हम लोग बोल दिए प्रेजेंट। अब आप जरा ध्यान दीजिए, इसके अलावा आपको और क्या देखने को मिल रहा है, ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इसी को हम लोग बोल देते हैं कंटिन्यूअस। तो इसका पूरा टेंस क्या हो गया, इसका टेंस हो गया प्रेजेंट कंटिन्यूअस। इसी प्रकार से आप किसी भी गिवन सेंटेंस का टेंस आसानी से, जैसा हमने आपको बताया उस कॉन्सेप्ट का यूज करके आसानी से पहचान सकते हैं। और फिर यदि इसको डिटेल में जानना हो तो आप हमारे टेंस पार्ट वन को जाके देख सकते हैं, वहाँ पे आपके इन सारे डाउट के आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट से पढ़ रहे थे, यहीं पे हम लोग इसको कंटिन्यू करते हैं। अब इसका जब हम लोग डायरेक्ट, सॉरी एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट को आपस में इंटरचेंज करते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर होगा अ सॉन्ग। अब ये देखिए ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसको किस में चेंज करते हैं, तो is M R plus verb की थर्ड फॉर्म में। तो अ सॉन्ग, सॉन्ग कैसा है, सिंगुलर है, तो इसके साथ क्या यूज करेंगे, इज। और सिंग का थर्ड फॉर्म क्या होता है भाई, सिंग सैंग संग, तो हम लोग यूज कर लिए संग। अब जनरली यूज करते हैं प्रीपोजिशन बाय का, और दे का ऑब्जेक्टिव किस क्या हो जाएगा, तो ऑब्जेक्टिव किस हो जाएगा देम, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगला सेंटेंस देखें। अगला सेंटेंस क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, इसमें हम लोग कैसे बनाएंगे इसका, तो ये प्लस क्या है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट। तो सबसे पहले सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को हम लोग चेंज कर लें तो हमारा आंसर क्या बनेगा, द फ्लावर। आंसर क्या बनेगा, द फ्लावर। और ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसको किस में चेंज करते हैं, इसको हम लोग चेंज करते हैं is am are plus verb की थर्ड फॉर्म में, is am are plus verb की थर्ड फॉर्म में, ठीक है। तो अब फ्लावर कैसा है भाई, तो फ्लावर है सिंगुलर, तो इसके साथ क्या यूज करेंगे, इसके साथ यूज करेंगे इज। इज और प्लग का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, तो प्लग का थर्ड फॉर्म होगा प्लग्ड। अब प्लग्ड के साथ हम लोग जनरली क्या यूज करते हैं, बाई, और बाई के साथ फिर क्या यूज करेंगे, द गार्डनर। क्या लिखेंगे, द गार्डनर। ये बात समझ में आ गई। तो इस प्रकार से इस गिवन सेंटेंस का हम लोग एक्टिव से पैसिव बनाते हैं। और सिमिलरली यदि हम लोगों को पैसिव दिया गया हो तो पैसिव से एक्टिव भी हम लोग इसी तरीके से बनाएंगे। देखिए कैसे, इसको भी हम आपको यहीं पे थोड़ा सा एक्सप्लेन करते चले।
यदि मान लीजिए कि नीचे वाला सेंटेंस आपको गिवन हो तो इस सेंटेंस का मेन वर्ब क्या है, ये, ठीक है। अब देखिए इसके साथ ये बी ई बी दिखाई दिया, ठीक है, मेन वर्ब ये है, मेन वर्ब ये है, इसके साथ ये देखिए ये क्या लिखा हुआ है, ये है हेल्पिंग वर्ब, तो ये कौन सा फॉर्म हो गया, ये हो गया थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो B E B plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दे दिया, इज एम आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे दिया, यानी कि ये सेंटेंस किसमें है, ये सेंटेंस है पैसिव में। अब पैसिव में है तो इसके पहले यहाँ जो लिखा गया होगा ये एक्टिव का क्या रहा होगा, ये एक्टिव का रहा होगा ऑब्जेक्ट। और इसके बाद देखिए यहाँ बाई लगा हुआ है, बाई के बाद इधर जो लिखा हुआ है ये एक्टिव का क्या बनेगा, तो ये एक्टिव का बनेगा सब्जेक्ट, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब जब इस पैसिव को आप एक्टिव में बनाएंगे तो इसको सब्जेक्ट को रखेंगे पहले, ठीक है, सब्जेक्ट को रखेंगे पहले। और आप इसको याद कीजिए, हम लोगों ने यह अभी आपको यहाँ पे दिखाई दे भी रहा है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म को कन्वर्ट करते हैं is M R plus verb की थर्ड फॉर्म में। तो इज एम आर या इज एम आर के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो एक्टिव बनाएंगे, तो इसके बदले हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो इसके बदले हम लोग वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यूज़ करेंगे। और उसके बाद इस वर्ब के पहले यानी हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के पहले जो भी यहाँ पे नाउन या प्रोनाउन लिखा गया होगा उसको हम लोग उसका केस चेंज करके यूज़ कर लेंगे वर्ब के बाद, ठीक है। यानी इस तरीके से एक्टिव पैसिव, ये एक्टिव, ये पैसिव, ये पैसिव, ये एक्टिव, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए अब प्रेजेंट इंडेफिनिट पर बेस्ड आइए हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना यहीं से सीखते चलें। ये देखिए आपके SSC exam में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, तो हमने आपको क्या बताया, सबसे पहले हमारा मेन वर्ब, ये क्या है हमारा मेन वर्ब। तो हमने आपको क्या बताया है कि सबसे पहले आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, तो सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है मेन वर्ब। क्या आइडेंटिफाई करना है आपको, सबसे पहले आइडेंटिफाई करना होता है मेन वर्ब। और मेन वर्ब को आइडेंटिफाई करने के बाद आप उसका क्या आइडेंटिफाई करेंगे, फॉर्म्स ऑफ वर्ब। तो ये हमारा मेन वर्ब है। अब मेन वर्ब में ये कट है, कट क्या है भाई, तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है। क्यों, क्योंकि कट में देखिए एस लगा हुआ है, ठीक है। तो ये वर्ब का फिफ्थ, फिफ्थ फॉर्म हो गया, मतलब इसका टेंस क्या हो गया, इसका टेंस हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट। इसका टेंस क्या हुआ, इसका टेंस हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब देखिए इसका सब्जेक्ट क्या है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, ये, और वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है प्रेजेंट इंडेफिनिट है, कहाँ पे है, एक्टिव में है। इसका जब पैसिव बनाएंगे तो क्या बनेगा, तो पैसिव में ट्री को पहले कर देंगे, ऑफिसर को बाद में कर देंगे, और सबसे पहले हम लोग फोकस किस पे करते हैं, इस पे। अब देखिए यहीं से आपका एग्जाम का जो पॉइंट ऑफ व्यू है, जिस पॉइंट ऑफ व्यू के साथ, जिस अप्रोच के साथ आप अपने एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, वो यहीं से डेवलप होता है। क्या डेवलप होता है भाई, तो आप देखिए सबसे पहले क्या चेक करेंगे हम, इसको फिर से बोर्ड को क्लीन करके हम आपको फिर से यहाँ पे सिखाने समझाने का प्रयास करें। सबसे पहले ये हमारा मेन वर्ब है, मेन वर्ब में ये क्या है, ये है हमारा वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। ऑब्जेक्ट पहले आ जाएगा, देखिए सारे ऑप्शन में the tree, the tree, the tree. यही सेम अप्रोच आपको डेवलप करना होगा अपने एग्जाम में खुद को क्वालिफाई करवाने के लिए, ठीक है। देखिए सबसे पहले ये हो गया। अब देखिए हमने आपको क्या बताया था, इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, तो इसको हम लोग कन्वर्ट करते हैं is am are plus is am are, इसके साथ इसको वर्ब के थर्ड फॉर्म में, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ देखिए is M R इसमें दिखा क्या, ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ is M R plus verb की थर्ड फॉर्म है, नहीं है तो कैंसिल। यहाँ देखिए is M R plus verb की थर्ड फॉर्म है, नहीं है तो कैंसिल। अब यहाँ देखिए is M R आपको दिखाई दिया है, यहाँ पे is is आपको दिखाई दिया, और कट एक ऐसा वर्ब है जिसके तीनों ही फॉर्म सेम होते हैं, कट कट कट, ठीक है। अब देखिए तो ये भी थर्ड फॉर्म हो सकता है, ये भी थर्ड फॉर्म हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ देखिए कट बाय द ऑफिसर, तो ये डाउन कहाँ गायब हो गया भाई। देखिए आप कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे जब भी कभी एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव में किसी भी सेंटेंस को चेंज करते हैं तो हम लोगों को कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना होता है। वो कौन-कौन सी बातें जिसका हम लोगों को ध्यान रखना होता है, तो सबसे पहले कि जो वर्ब का टेंस है वो टेंस चेंज नहीं करेगा, वर्ब का टेंस चेंज नहीं करेगा, पहली बात। दूसरा बात, सेंटेंस का मीनिंग चेंज नहीं करना चाहिए, सेंटेंस का मीनिंग चेंज नहीं करना चाहिए। तीसरी बात कि मूड उसका चेंज नहीं करना चाहिए। तो जो सेंटेंस गिवन होगा, जो वर्ब गिवन होगा, उसका मीनिंग, मूड, मीनिंग, मूड और टेंस, ये तीन चीज़ें चेंज नहीं करनी चाहिए। इस बात का आपका, आपको, हमको, हम सबों को विशेष रूप से ध्यान रखना होता है वाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस, क्वेश्चन को बनाते समय। जैसे सेंटेंस यदि एक्सक्लेमेटरी दिया हुआ हो तो उसको एक्सक्लेमेटरी फॉर्मेट में ही रखना है। सेंटेंस यदि इंटरोगेटिव दिया हुआ हो तो उसको इंटरोगेटिव फॉर्मेट में ही रखना है। ये नहीं कि उसको इंटरोगेटिव से अफर्मेटिव बनाते हैं। नेगेटिव दिया है तो उसको अफर्मेटिव नहीं बनाना है, अफर्मेटिव दिया है तो नेगेटिव नहीं बनाना है। बात समझ में आ रही है? इन बातों का विशेष रूप से हम सबों को ध्यान रखना होता है और यही वो सेक्शन है जहाँ पे हम में से ज़्यादातर लोग जाके गलती कर बैठते हैं, ठीक है। तो आप अलर्ट हो जाइए, अवेयर हो जाइए। अब देखिए यहाँ पे कट डाउन, अब कट डाउन क्या है, एक प्रकार से ये फ्रेजल वर्ब है। आपको फ्रेजल वर्ब नहीं समझ में आए तो इडियम्स एंड फ्रेजेज समझिए, इडियम्स एंड फ्रेजेज भी आपको समझ में नहीं आए तो आप सिंपली समझिए कि किसी भी वर्ब के साथ, किसी भी वर्ब के साथ कोई भी यहाँ पे प्रीपोजिशन अटैच हो, क्या अटैच हो, कोई भी प्रीपोजिशन अटैच हो, तो हम इसको रिमूव नहीं करेंगे एक्टिव पैसिव में। हम इसको एक्टिव पैसिव में रिमूव नहीं करेंगे। एक्टिव में लगा हुआ हो तो हम पैसिव में इसको चेंज भी नहीं कर सकते और ना ही इसको हटा सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब हम इसको फिर से सॉल्व करना आपको सिखाते हैं। तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया। अब देखिए ये हो सकता था, ये हो सकता था, ठीक है। वर्ब का फॉर्म इन दोनों में सेम है। यहाँ पे देखिए कट के साथ डाउन मिसिंग है, यहाँ पे कट के साथ डाउन गिवन है और बाय का यूज करते हैं, ये, ये द ऑफिसर भी आ गया। अर्थात हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए बना। हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए बना।
आइए एक और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे आज के क्लास में सॉल्व करते हैं, चलते हैं खुद को आगे लेकर। यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन में क्या देखने को मिल रहा है, ये हमारा मेन वर्ब क्या है, ये मेन वर्ब, ये सब्जेक्ट और ये ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये क्या है, ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। फिर से अब देखिए एप्पल सबसे पहले आ जाना चाहिए। देखिए the apple, the apple, the apple, the apples, यहाँ पे कहीं कोई गड़बड़ी नहीं होती, यहाँ पे एरर दिया ही नहीं जाता है। अब आपको फंसाने के लिए ये दिया गया, तो सबसे पहले आप देख लीजिए ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म में कहाँ चेंज करना है, is M R plus verb के थर्ड फॉर्म में। ऑब्जेक्ट क्या था, एप्पल्स, एप्पल्स कैसे है, प्लूरल। अब ये जब सब्जेक्ट बनेगा तो इसके साथ हम लोग क्या यूज करेंगे, इज एम आर, तीनों में से कौन सा, तो यूज करेंगे आर। अब सबसे पहले आप आर को ढूंढिए, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म मिल गया तो यही हो गया हमारा आंसर। देख रहे हैं कितना आसान होता है ऑब्जेक्टिव पैटर्न के वॉइस के क्वेश्चन को बनाना, कितना आसान होता है ऑब्जेक्टिव पैटर्न के वॉइस को या वॉइस के क्वेश्चन को बनाना, ठीक है। चलिए कुछ और एक दो क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे लगा के देखें, क्या हम लोग इस प्रकार के क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। यहाँ पे देखिए ये भी वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, ये भी आपको दिखाई पड़े। चलिए पहले इसको हम लोग थोड़ा सा लगा लें क्योंकि इसमें कुछ एडिशनल वर्ड भी आपको दिखाई दे रहे हैं। ये क्या है, तो ये हमारा वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ये क्या है सब्जेक्ट, ये क्या है ऑब्जेक्ट। अब ये एवरी डे जो दिया गया है इसको लेके आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये बाई के पहले भी आ सकता है, बाई के बाद भी लिखा हुआ हो सकता है, ठीक है। अब देखिए ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, यहाँ पे देखिए द डॉग तक का पार्ट सब में सेम है कि नहीं है। अब ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है तो इसके साथ क्या यूज़ करना है, is M R plus verb का थर्ड फॉर्म, ठीक है। अब ये देखिए ये ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है, तो जब ये पैसिव का सब्जेक्ट बनेगा तो इसके साथ कौन सा वर्ब यूज़ करेंगे हम लोग, हम लोग वर्ब का यूज़ करेंगे सिंगुलर वर्ब, अर्थात इज को हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। अब इसके साथ जब हम लोग इज का यूज़ करेंगे तो आप सिंपली चेक कर लीजिए इज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, देखिए यहाँ पे है क्या, नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए कैंसिल हो गया। यहाँ पे है क्या, नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए is M R plus verb का third form, is M R plus verb का थर्ड फॉर्म, इसके बाद बाय भी लिखा हुआ है, द गर्ल यहाँ पे चेंज कर दिया गया, डेली यहाँ पे लिखा हुआ है एवरी डे। यहाँ देखिए मीनिंग दोनों का सेम है, लेकिन ये वर्ड आपका चेंज कर लिया गया, वर्ड चेंज कर लिया गया, तो यदि सेम वर्ड नीचे गिवन हो तो यही होगा हमारा प्रेफरेबल आंसर, यही होगा हमारा प्रेफरेबल आंसर, अर्थात इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, तो करेक्ट आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर डी। बात समझ में आ गई। चलिए एक और क्वेश्चन को हम लोग फटाफट लगाते चले और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये काफ़ी आसान है, इसको आप आसानी से बना सकते हैं। ये थोड़ा सा बड़ा सा सेंटेंस दिख रहा है, आइए इसी को हम लोग यहाँ पे बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बड़ा सा सेंटेंस आपको दिख रहा है, ये हमारा मेन वर्ब क्या है, यूजेस, और इसका वर्ब का फॉर्म कौन सा है, तो इसका भी वर्ब का फॉर्म है फिफ्थ फॉर्म। ये हमारा सब्जेक्ट, ये देखिए ये क्या है, तो ये हमारा object. Old spares for the car, तो ये फॉर द कार हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, हमें कोई मतलब इससे नहीं है। आप देखिए सेंटेंस में यहाँ पे सब में old spare parts, old spare parts सबका सेम है। अब पार्ट के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, एस लगा हुआ है, मतलब ये कैसा है, प्लूरल है। तो अब चलिए ऑब्जेक्ट ये प्लूरल है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म है, तो इसके साथ हम लोग यूज करते हैं is M R plus verb के third form, is M are plus verb की थर्ड फॉर्म। तो ये जब इधर लिखा जाएगा, ऑब्जेक्ट जब सब्जेक्ट बनेगा तो उसके साथ हम लोग क्या यूज करेंगे, आर। तो अब आप सारे सेंटेंस में आ जाइए और सिंपली चेक कीजिए, आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ है क्या, नहीं, तो कैंसिल। यहाँ है क्या, नहीं, थर्ड आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये भी कैंसिल हो गया। यहाँ आर का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये भी कैंसिल हो गया। अब यहाँ देखिए सिर्फ और सिर्फ इस सेंटेंस में आपको दिखाई दिया आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो आपका करेक्ट आंसर हो गया ये। बात समझ में आई। तो आज के क्लास में, आज के वॉइस के इस फर्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने वॉइस के बहुत सारे फंडामेंटल और प्री रिक्विजिट या एसेंशियल बातों पे हम लोगों ने चर्चा किया। उन सभी तथ्यों पे, उन सभी बातों पे हम लोगों ने डिटेल में चर्चा करी, उन सभी चीज़ों को हम लोगों ने basic level से समझने का प्रयास किया, जिसकी ज़रूरत आपको वॉइस के क्वेश्चन को एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव में चेंज करने में पड़ता है। ठीक है, तो इन्हीं के साथ यहीं तक आज के क्लास को हम लोग समाप्त करते हैं। आज के क्लास को हम यहीं पे कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए आप सबों को बहुत बहुत नमस्कार। तब तक के लिए आप सबों को नमस्कार। ठीक है, थैंक यू।